हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है Krishan Mohan Sharma और आप लोगों का बहुत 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 ज़्यादा स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो गाइस, आप लोगों के बहुत सारे सवाल आ रहे थे एंड फिर अनअकैडमी ने मेरे से कांटेक्ट किया कि सर एक बार बच्चों को बता दें कि कैसे किस तरह से DU LLB में वो लोग एक्सेल कर सकते हैं। Like students are not aware कि DU LLB का syllabus क्या है, क्या ब्लूप्रिंट है एग्ज़ाम का, कैसे एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाता है, कौन-कौन से टॉपिक्स पूछे जाते हैं, किन टॉपिक्स की कितनी वेटेज है, अगर हमें अच्छा स्कोर करना है, हम लोगों ने कुछ अभी तैयारी स्टार्ट नहीं की है तो कहाँ से तैयारी को स्टार्ट किया जाए। इनफैक्ट बहुत सारे सवाल बच्चों के दिमाग में आ रहे हैं, तो आज इसी वीडियो में हम लोग उन सारे सवालों के जवाब देंगे। तो बस शर्त इतनी है कि वीडियो को एंड तक देखें और अच्छी लगे तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर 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 शेयर करें, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस DU LLB किस तरह हम लोग DU LLB में 300 प्लस स्कोर करें, और मैं पहले ही इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ही I want to give you all the disclaimer कि ये वीडियो जिसने आज तक कुछ तैयारी नहीं की है, चाहे आप किसी भी बैकग्राउंड से आ रहे हो, रेदर आपने MBBS कर रखी है, CA कर रखा है, BTech कर रखा है, पॉल साइंस ऑनर्स कर रखा है, BCom कर रखा है, कुछ भी कोर्स आपने कर रखा है, तो ये वीडियो सबके लिए उतनी ही फ़ायदेमंद और कारगर साबित होगी, उतनी ही इम्पॉर्टेंट होगी। बस आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना, जो जो बातें मैं बोल रहा हूँ वो सारी बातें अगर आप अमल में लाते हैं तो आपको खुद लगेगा कि हाँ तैयारी अच्छी चल रही है। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। आ, आज तक, आज क्या प्रोबेबली हमारे पास मार्च ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च हो चुका है, प्रोबेबली मई से जून के बीच में DU LLB का एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लिया जाता है। बहुत सारी अफवाहें चल रही हैं इस एग्ज़ाम को लेके कि ये एग्ज़ाम CUET में अटैच हो जाएगा, मर्ज हो जाएगा तो syllabus चेंज हो जाएगा, अब इसमें लीगल नहीं पूछा जाएगा, कॉन्स्टी नहीं पूछा जाएगा, जनरल syllabus हो जाएगा, cuet pg से एडमिशन होगा तो टफ हो जाएगा, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो गाइज इन सब अफवाहों पे विश्वास ना करें। DU ने अभी तक ऐसा कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं निकाला है जिसमें DU ये बता रहा हो कि हम लोग CUET में मर्ज करने के बाद अपना syllabus चेंज करेंगे। जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, जितना मैं जानता हूँ, I am sure कि अगर इनफैक्ट अगर DU LLB का एग्ज़ाम cuet pg में मर्ज भी हो जाता है, which means कि अब DU LLB में एडमिशन cuet pg exam के तहत होंगे। Still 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 syllabus won't gonna change, syllabus change नहीं होगा। बस जो एग्ज़ाम पहले NTA कंडक्ट करवाता था वही एग्ज़ाम अब DU कंडक्ट करवाएगा। This is all what's gonna happen. इसीलिए इतनी चिंता ना करें कि यार अब syllabus चेंज होने वाला है, इतनी तैयारी की थी, अब बिल्कुल सब कुछ एकदम से तख्ता पलट हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। syllabus चेंज होता भी है तो मैं सॉरी, अगर पीजी में मर्ज होता भी है तो भी सिर्फ और सिर्फ अगर कुछ चेंज हो सकता है तो एग्ज़ाम का लेवल हो सकता है थोड़ा चेंज हो जाए, और हो सकता है कि नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस चेंज हो जाए। जैसे पहले फॉर एग्जांपल अगर हंड्रेड क्वेश्चंस आते थे तो अब नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस बढ़ा दिए जाए, वन फिफ्टी कर दें, टू हंड्रेड कर दें। पहले दो घंटे का एग्जाम होता था तो अब उसको तीन घंटे का कर दिया जाए, बस यही चेंज होने वाला है। सिलेबस में कुछ ऐसे मेजर चेंजेस नहीं आने वाले हैं। जो सिलेबस पहले था सिलेबस अब भी वही रहेगा। अगर कुछ चेंज होगा तो एग्जाम का ब्लूप्रिंट चेंज हो सकता है, एग्जाम का टाइम चेंज हो सकता है, नंबर ऑफ क्वेश्चन चेंज हो सकते हैं, बस दैट्स ऑल गोना चेंज। इसीलिए इतना बड़ा कुछ वो दिमाग में अपना क्रिएट मत करो कि भाई अब तो नोटिफिकेशन आएगी उसके बाद ही पढ़ाई शुरू करेंगे। नहीं, अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो गाइस। पढ़ाई आज से, अभी से, इसी वक्त से शुरू कर दो, जून तक एग्जाम हो जाएगा। इस बार कोरोना, कोविड, ऐसे एक्स एग्जाम एक्सेट्रा कोई बहाना नहीं है डीयू के पास। इस बार टाइम पे एग्जाम लेगा, जून तक, जून एंड तक मैक्सिमम एग्जाम हो जाने वाला है आप लोगों का। इसीलिए फ़ायदे में रहोगे अगर अभी से तैयारी शुरू कर दोगे तो, ठीक है। अच्छा एक बात और, आ, मेरा अनअकैडमी पे एक बैच आ रहा है, that is specially for D U L L B and M H C T, मतलब इंटेंसिव कोर्स है du llb और एम एच सी टी के लिए, जिसमें हम लोग legal reasoning and polity cover करने वाले हैं। लीगल रीजनिंग और पॉलिटी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम का, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ऐसा कहा जाता है कि जिसने लीगल रीजनिंग और पॉलिटी कवर कर लिया एग्जाम में, उसका seventy five percent exam already clear हो चुका है। मतलब जिनकी इन दो टॉपिक्स पे होल्ड आ गया ना, legal reasoning and polity, seventy five percent उसका एग्जाम ऑलरेडी क्लियर है। आपको सिर्फ ट्वेंटी फाइव परसेंट मेहनत करनी है, वो आप कर लोगे, ठीक है। तो लीगल रीजनिंग और पॉलिटी के लिए एक इंटेंसिव क्रैश कोर्स हम लोग लेकर आ रहे हैं, इंटेंसिव कोर्स बैच है, सब कुछ पढ़ाया जाएगा, बहुत अच्छे से पढ़ाया जाएगा। लगभग लमसम तीन महीने से ढाई से तीन महीने का बैच होगा, नाइन्टी सेशंस कवर किए जाएंगे इसमें, जिसमें हम लोग थ्योरी पढ़ेंगे, प्रैक्टिकल पढ़ेंगे, पी वाई क्यूज करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे, अनलिमिटेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस करेंगे, और आप दो महीने बाद कह पाओगे कि हाँ भाई अब मेरे को लीगल या पॉलिटी का कहीं से कोई क्वेश्चन ला के दे दो and I am well versed with it, ठीक है। तो अगर आप लोग भी इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इस बैच का लिंक दिया गया है, और एल्स आप इस बार कोड को स्कैन कर सकते हैं। बहुत मिनिमम प्राइजेस पे ये बैच है, सिर्फ और सिर्फ four thousand nine hundred ninety nine पे। पहले ये बैच हम लोगों ने टेन थाउजेंड का लॉन्च किया था, पर फाइव थाउजेंड का सीधा फिफ्टी परसेंट फ्लैट डिस्काउंट दे दिया है, तो ये four thousand nine hundred ninety nine का भी बैच है। एंड ये ऑफर बहुत ज़्यादा लिमिटेड है, तो इसको अगर आप ग्रैब करना चाहते हो तो फटाफट ग्रैब कर सकते हैं। अब हम चलते हैं अपनी वीडियो के ऊपर, किस प्रकार हम लोग 300 प्लस स्कोर कर सकते हैं अपने du llb में। कितना स्कोर करना है हम लोगों को? 300 प्लस स्कोर करना है। किन बच्चों को जिन्होंने आज तक कोई तैयारी नहीं की है, कुछ नहीं पता, किसी X Y Z different background से आ रहे हैं तो भी कर सकते हैं। बस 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 कुछ शर्तें जो बता रहा हूँ वो बातें ध्यान में रखनी है।
सबसे पहले टॉपिक वाइज चलते हैं। सबसे पहले अपना टॉपिक आता है इंग्लिश। अब इंग्लिश में क्या है, इंग्लिश की तैयारी ना तो मैं आपको करवा सकता हूँ, कोई भी आपको दो महीने में इंग्लिश नहीं सिखा सकता, ठीक है। इंग्लिश वही है जो हम आज तक करते आए हैं, पढ़ते आए हैं, समझ रहे हैं, सीख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, बस वही इंग्लिश है, उसी इंग्लिश की तैयारी है और वही इंग्लिश वहाँ पे एग्जाम में पूछी जाएगी, ठीक है। इस इंग्लिश को हम किस तरह से, हम इसको फिर भी गो थ्रू तो करना पड़ेगा ना। गो थ्रू करने के तरीके मैंने बता दिए हैं। आ, रोज़ आप लोगों को कम से कम दो पेजेस पढ़ने हैं न्यूज़पेपर के, इंग्लिश के दो पेजेस पढ़ने हैं न्यूज़पेपर के। कोई भी न्यूज़पेपर पढ़ सकते हो आप, रेदर देन हिंदू पढ़ लो, हिंदुस्तान टाइम्स पढ़ लो, कुछ भी पढ़ लो, तो आज का पढ़ लो, कल का पढ़ लो, एक महीने पुराना पढ़ लो, कोई ना न्यूज़पेपर पढ़ो। न्यूज़पेपर मैं करंट अफेयर्स के लिए नहीं पढ़वा रहा हूँ, न्यूज़पेपर पढ़वा रहा हूँ मैं इंग्लिश के लिए। इंग्लिश सुधरेगी तो दो पेज कम से कम लाइन बाय लाइन पेन लेके अंडरलाइन करके दो पेज रोज पढ़ो पेपर के। भाई साहब सिर्फ DU LLB के लिए नहीं, लाइफ में इंग्लिश सुधर जाएगी। बात मानो, सिर्फ DU के लिए नहीं, लाइफ में इंग्लिश आप लोगों की सुधर जाएगी अगर दो पेज रोज के पढ़ रहे हो तो, ठीक है। उसके अलावा, उसके अलावा, उसके अलावा हम लोगों को दो कॉम्प्रीहेंशन, दो अनसीन पैसेजेस करने हैं रोज, दो अनसीन पैसेजेस करने हैं रोज। अब ये अनसीन पैसेजेस आप लोगों को पता होगा क्या होते हैं। अनसीन पैसेजेस, कॉम्प्रीहेंशंस कहीं भी मिल जाएंगे, किसी बुक में मिल जाएंगे, किसी भी एग्जाम में मिल जाएंगे। गूगल पे तो भरमार लगी पड़ी है, पीडीएफ डाउनलोड करो, किसी टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, कहीं भी मिल जाएंगे। नहीं तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहां पे मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। तो क्या इंग्लिश कैसे सुधरेगी, इंग्लिश की तैयारी क्या है, इंग्लिश मैं आप लोगों को नहीं पढ़ाऊंगा। इनफैक्ट अगर आप इंग्लिश किसी के साथ पढ़ने भी जाओगे तो अपना टाइम वेस्ट करोगे। इंग्लिश की तैयारी यही है, रोज दो पेजेस पढ़ो न्यूज़पेपर के और दो अनसीन पैसेजेस को सॉल्व करो। उसके बाद हम आ जाते हैं लीगल पे। लीगल की प्रेपरेशन और कॉन्स्टी की प्रिपरेशन आपको मैं करवाऊंगा। कॉन्स्टिट्यूशन हम लोग पढ़ेंगे लक्ष्मीकांत से, एम लक्ष्मीकांत एक हमारी बुक है जिसको बाइबल कहा जाता है पॉलिटी का। और लीगल के लिए भी हमारे पास अपने नोट्स हैं जिसमें हम बहुत पूरा पॉलिटी और लीगल कवर कर लेंगे। एंड इसमें ट्रस्ट मी गाइज, हम लोग more than more than ten thousand plus questions करने वाले हैं। टेन थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस हम लोग करने वाले हैं। तो सोच लो, जिस टॉपिक के आप लोग टेन थाउजेंड से ज़्यादा क्वेश्चंस कर रहे हो जिस टॉपिक के, और आपको पता भी नहीं चलेगा आपने दस हज़ार क्वेश्चन कर लिए। विश्वास करो, आप दस हज़ार क्वेश्चंस कर लोगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि भाई दस हज़ार क्वेश्चन हमारे हो गए, ओ शिट अब क्या होगा। बिल्कुल भी नहीं, ऐसा नहीं मैं सारे क्लास में कराऊंगा, कुछ होमवर्क भी दूंगा, सब कुछ है। पर हाँ, आ, हम लोग हमारी साइड से दस हज़ार क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाएंगे। और विश्वास करो भाई, दस हज़ार क्वेश्चंस के अलावा एग्जाम में क्या आएगा, कहाँ से बनाएंगे वो क्वेश्चंस। दस हज़ार क्वेश्चंस में हम लोग सब कुछ कवर कर लेंगे, तो इससे ज़्यादा क्वेश्चंस हैं ही नहीं इस दुनिया में। तो आप लोगों का पॉलिटी और लीगल पूरा कवर हो जाएगा। फिर हम आते हैं करंट पे। करंट हमें देखना है पास्ट फिफ्टीन मंथ्स के, किसके देखना है, पास्ट 15 मंथ्स का अपन को कब करंट देखना है, ठीक है। अपने को पास्ट 15 मंथ्स के करंट से मतलब है। कहाँ से तैयारी करेंगे, कोई भी मैगजीन ले लेंगे, कोई भी मैगजीन ले लेंगे, अरिहंत की ले लो, युवा ले लो, कुछ भी मैगजीन ले लो और कोई भी मैगजीन ले लो और उस मैगजीन से हम लोग करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। बहुत अच्छे से कवर हो जाएंगे टॉपिक वाइज। और हाँ, मेक श्योर करना कि आप ना कोई ऐसी मैगजीन ले रहे हो जिसमें करंट अफेयर्स एमसीक्यू फॉर्म में है। आ, कोई ऐसे कैचअप में ना क्या है, कैचअप मैं पर्सनली प्रेफर नहीं करता, क्योंकि कैचअप में क्या होता है ना, पैराग्राफ फॉर्म में, और पैराग्राफ फॉर्म में याद रखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है as compare to MCQ form में। तो आपको ऐसी बुक ले लो जिसमें एमसीक्यू फॉर्म में हमारे पास करंट अफेयर्स दे रखे हैं, ताकि आप लोगों के लिए समझना और ज़्यादा आसान हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट है logical reasoning. Logical reasoning 3 days topic का उठा लो, 3 डेज पर टॉपिक। एक टॉपिक उठाओ, 3 दिन तक उसी के क्वेश्चन करो। अगर रिलेशनशिप उठा रहे हो 3 दिन तक रिलेशनशिप करो। अगर टाइम स्पीड डिस्टेंस उठा रहे हो 3 दिन टाइम स्पीड डिस्टेंस करो। अगर प्रोबेबिलिटी उठा रहे हो 3 दिन तक प्रोबेबिलिटी करते जाओ। मतलब यही है इसका मूल मंत्र। एक टॉपिक उठाओ, 3 दिन में उसके 100 क्वेश्चंस कर लो, डन भाई डन। जिंदगी में कभी उस टॉपिक में दोबारा दिक्कत नहीं आएगी। जिस लेवल का लॉजिकल रीजनिंग ड्यू में पूछा जाता है, अगर आपने एक टॉपिक उठाया, 3 दिन में उसके 100 क्वेश्चंस कर लिए कंक्यूमुलेट करके, उसके अलावा उस टॉपिक में लाइफ लॉन्ग कभी दिक्कत नहीं आने वाली है, ट्रस्ट मी, ठीक है। यही तरीका है लॉजिकल रीजनिंग को करने का। मैंने भी पर्सनली यही मेथड फॉलो किया था। मैं आज अगर फॉर एग्जांपल आज अगर मैं मेंसुरेशन उठाता था तो मैं 3 दिन तक मेंसुरेशन के ही क्वेश्चंस करता रहता था, और बस 3 दिन बाद मेरा मेंसुरेशन इतना अच्छा हो जाता था, भाई अब मुझे मेंसुरेशन का कहीं से कुछ ला के दे दो, I am well versed with, I am absolutely thorough with mensuration, मुझे अब कोई मेंसुरेशन में प्रॉब्लम आ ही नहीं सकती। तो यही तरीका है हमारा लॉजिकल रीजनिंग का, ठीक है। आ, और कुछ चीज़ें अगर आप मेरे से पूछो कि भाई कुछ सीक्रेट हैक्स बताओ, तो कुछ सीक्रेट हैक्स हमारे पास यही है कि यार एवरी डे 100 क्वेश्चन, जो बच्चा रोज़ के 100 क्वेश्चंस कर रहा है, यानी कि रोज़ के 100 क्वेश्चंस यानी 90 डेज में 9000 क्वेश्चंस वो कर लेगा। उसके अलावा एग्जाम में उससे बाहर कुछ आएगा ही नहीं, ट्रस्ट मी। रोज़ के 100 क्वेश्चंस करोगे, 9000 10000 क्वेश्चंस कर लोगे, उससे ज़्यादा क्वेश्चंस कहाँ से पूछेंगे वो एग्जाम में। कोई ऐसा तो है नहीं कि भाई नए आए उन्हीं में से क्वेश्चंस बनेंगे। बस 2 पेपर न्यूज़पेपर के 2 पेजेस पढ़ने न्यूज़पेपर के, बता दिया मैंने, जरूरी नहीं है आज का हो किसी भी दिन का हो, बस 2 पेज पढ़ना नए, यूं नहीं एक ही 2 पेज बार बार पढ़े जा रहे हो, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। रोज 2 नए पेजेस आप न्यूज़पेपर के पढ़ रहे हो। करंट अफेयर्स की मैगजीन लानी है और प्रीवियस ईयर के पेपर्स करने हैं। प्रीवियस ईयर के पेपर्स भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं अंडरस्टैंडिंग के लिए। और डीयू में तो भाई बताऊं, सच बताऊं, डीयू में तो क्वेश्चंस रिपीट भी होते हैं। ये A I J E mains, J E advance या फिर ये CLAT का पेपर नहीं है जो क्वेश्चंस रिपीट नहीं होते। डीयू में क्वेश्चंस रिपीट भी होते हैं, क्योंकि पॉलिटी तो वही है ना, वही पॉलिटी है, वही कॉन्स्टिट्यूशन है, उसी पॉलिटी उसी कॉन्स्टिट्यूशन में से क्वेश्चंस बनाने, तो क्वेश्चंस रिपीट होते हैं और होंगे, ठीक है। तो इसलिए इसमें कोई वो वाली बात नहीं है।
आ, तो प्रीवियस हंड्रेड क्वेश्चंस रोज के करने हैं, दो पेजेस पढ़ने हैं न्यूज़पेपर के, करंट अफेयर्स की मैगजीन बनानी है और प्रीवियस ईयर के पेपर्स करने हैं। अगर ये बात मेरी आप आज से माननी शुरू कर दो, एक महीने बाद दोबारा मिलूंगा इसी प्लेटफॉर्म पे और फिर पूछूंगा आपसे हाँ भाई कैसी चल रही है तैयारी, और फिर आप बोलोगे कि भाई साहब तैयारी एकदम पेस पे आ चुकी है और एकदम बेस्ट पॉसिबल उसमें पहुंच चुकी है। ठीक है, ठीक है गाइस, तो फिर इसी के साथ इस वीडियो को हम लोग यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आप लोग इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो एक सेकेंड, हाँ, अगर आप लोग इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो इस लिंक को स्कैन कर सकते हैं। बैच स्टार्ट ऑलरेडी हो चुका है, एक दो क्लासेस हो चुकी हैं एंड बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है बच्चों का, तो I would recommend आप लोग भी आ जाओ। कुछ छूटा नहीं है, रिकॉर्डिंग आप लोगों को मिल जाएगी जो हो चुकी है एक दो क्लासेस, और बाकी क्लासेस आप लाइव लोगे, लाइव का मज़ा अलग ही होता है। ठीक है, तो चलिए अगर इसको एनरोल करना हो तो एनरोल कर लेना, ये हमारा लिंक दे रखा है, अदरवाइज लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में भी है। तब तक के लिए मिलेंगे अपनी क्लास में। जय हिंद दोस्तों।